बड़े बड़े पॉडकास्ट देखने का टाइम नहीं है, कोई बात नहीं, ये चैनल को सब्सक्राइब कर लो। पॉडकास्ट की जो सबसे बेस्ट बेस्ट बातें होगी मेरे पॉडकास्ट की, वो इस चैनल पे मैं डालता रहूँगा शॉर्ट क्लिप्स में, ताकि आप शॉर्ट टाइम पे बहुत सारी नॉलेज गेन कर सको। Now let's start.
ये Comfort Zone वर्ड भी बहुत गड़बड़ हो रहा है। अगर आप मुझे अलाउ करेंगे तो मैं आपके दर्शकों के लिए बहुत कुछ इसके ऊपर देना चाहता हूँ।
बताइए प्लीज़। Comfort Zone की एक बहुत बड़ा वर्ड है जो बहुत बार लोग यूज़ करते रहते हैं।
ये वर्ड बेसिकली हमें, हमारे लिए एक षड्यंत्र का काम कर रहा है, जो बाहर के लोगों ने एक किताब में लिख कर दे दिया और हम इंडियंस ने इसे फॉलो कर लिया।
अच्छा। हम्म। ओके।
पहली बात समझिए कि हमारा माइंड और सिर्फ और सिर्फ कंफर्ट की तरफ जाना चाहता है। एक बात बताइए, जब आप सड़क पार करते हैं और आपको पता है कि उधर जाना इमीडिएटली ज़रूरी है, पर तेज़ी से कारें आ रही हैं, तो will you take the risk? नहीं लेंगे और आप डिले कर देंगे।
नहीं देखेंगे।
तो हमारे माइंड का सबसे पहला रीज़न ये होता है कि हम अपने पेन को अवॉइड करना चाहते हैं और प्लेजर की तरफ जाना चाहते हैं।
राइट। राइट, एग्जैक्टली। हम्म।
अगर इस टाइम यहाँ एसी बंद हो जाए तो हमें डिस्कम्फर्ट आएगा, हम कहाँ भागेंगे? जहाँ पर ठंडी हवा होगी।
हम्म।
ऐसे ही आप करते हैं, यानी कि हमारा सबसे पहला मोटिवेशनल फैक्टर होता है डिस्कम्फर्ट से बाहर आना और कंफर्ट की तरफ जाना। और अब आप मुझे कह रहे हैं, मेरे माइंड के अगेंस्ट मुझे चला रहे हैं, जो माइंड अस्सी बिलियन न्यूरॉन वाला है, कि तुम Comfort Zone से बाहर आ जाओ। तो आप क्या, इसका मतलब है तो आप तो मेरी मुझे तो कंप्लीट कंफ्यूज कर रहे हो। कॉन्शियसली आप मुझे कह रहे हैं Comfort Zone से बाहर आओ, और माइंड ये कह रहा है कि रहना Comfort Zone में, क्योंकि इसकी पहली वैल्यू कंफर्ट में रहना है। तो इसका मतलब है अब आप कहेंगे फिर ये क्या गड़बड़ होगी? गड़बड़ ये होगी फ्रेंड्स, जीशान साहब, कि मैं किताब पढ़ता हूँ, I am a good reader आपकी तरह, मैं उसकी समरी बनाता हूँ, मैं उसके कोर पॉइंट बनाता हूँ, और मुझे कई बार सुबह से लेकर रात हो जाती है, और मैं कई बार मेरा जो मेरे बगल में खाना वाना स्नैक्स रख के गई है फैमिली, वो याद ही नहीं रहते। मैं इस Comfort Zone को क्यों छोड़ दूँ जिससे मुझे पैसा मिल रहा, ग्रोथ मिल रही है। मैं दौड़ लगाता हूँ, मुझे कंफर्ट, ये मेरा Comfort Zone है, तो मैं इससे बाहर क्यों आऊँ? मैं किताब पढ़ता हूँ तो मेरा Comfort Zone है। इस समय मैं आपके साथ बात कर रहा हूँ और लोगों का इससे भला हो रहा है, ऐसा लग रहा है कि मैं दस घंटे तक बोलता रहूँ, ये मेरा Comfort Zone है, तो मैं इससे बाहर क्यों आऊँ? मैं अगर इस पुशअप कर रहा हूँ, अपनी बॉडी को बना रहा हूँ, तो ये मेरा Comfort Zone है। जब मैं धूप में दौड़ लगा रहा हूँ और अपने आप को एक खूबसूरत केमिकल को निकाल रहा हूँ ताकि मुझे नींद अच्छी आए, तो ये मेरा Comfort Zone है। अब आप कहते हैं नहीं नहीं ये Comfort Zone नहीं है, भाई ये तुम्हारी डेफिनेशन है। तो फिर दूसरा Comfort Zone क्या होता है? मैं कहता हूँ यही Comfort Zone होता है। दूसरा बर्बादी जोन है कि आप पड़े हो, आठ बज गए अभी फिर भी पड़े हो, ठीक है ना, दस बजे तक आप सो रहे हो, आई डोंट केयर, आप आई मीन लेटे हुए हो। भाई साहब मैं आपको बताऊं, रात के बारह बजे मेरी वर्कशॉप ख़त्म होती है, रात भी साढ़े बारह बजे ख़त्म हुई है। उसके बाद भी मैं एक घंटे तक नोट्स बनाता रहा। जब मुझे लगा कि सुबह मुझे फ़्लाइट पकड़नी है आपके लिए, तब जो मैं सोने गया वो मेरा Comfort zone नहीं था।
हम्म।
Comfort zone मेरा ये था कि मैं आठ बजे से लेकर और रात के साढ़े बारह बजे तक पढ़ा रहा हूँ और फिर एक डेढ़ बजे तक मैं आगे पढ़ रहा हूँ। तो मैं इस Comfort zone से अपनी लाइफ बना रहा हूँ, पैसे कमा रहा हूँ, अपना नाम कर रहा हूँ, किसी का भला भी कर रहा हूँ और अपनी उम्र को यंग कर रहा हूँ, तो मैं इससे क्यों बाहर आऊँ? लेकिन गड़बड़ क्या कर दिया कि लोगों ने सबकी सुनी लेकिन कभी उस पर एनालाइज नहीं किया। मेरा Comfort zone सर ये है कि जब मैं मेहनत कर रहा होता हूँ ये मेरा Comfort zone है, और जब मैं बेकार टाइम बर्बाद कर रहा होता हूँ ऐसे ही किसी के साथ बैठ कर कोई बेकार की बात है, ये मेरा डिस्कम्फर्ट जोन नहीं, ये बर्बादी जोन है। तो there are only two zone, बर्बादी zone versus comfort zone.
राइट right तो अब ये right ये डेफिनेशन को रीडिफाइन कर दो आप कंफर्ट की, और क्योंकि यही तो है, हम कैसे चीज़ों को डिफाइन करते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे हिसाब से, और NLP में तो और ज़्यादा है।
Redefine कर दिया। Exactly.
वही एक्चुअली NLP पूरी लाइफ ही है हमारी, जैसा हम जीते हैं काइंड ऑफ, कि हम Comfort zone को आप उन चीज़ों से मत करो जिसमें आपको कंफर्ट आ रहा है, मतलब काइंड ऑफ जो आप आपके लिए अच्छा है, दूसरों के लिए अच्छा है, उसको आप अपना Comfort zone बना लो या उसको एंजॉय करो, ऐसा कुछ।
सिंपल सी बात है, make your vocation your vacation. इस समय आप पॉडकास्ट कर रहे हैं और आप इसके लिए आपके पास पैशन है, इस समय आपको कोई चीज़ याद ही नहीं आ रही बाकी, ठीक है ना, बिकॉज आपने अपने वोकेशन को अपनी वैकेशन बना लिया, यानी कि आपने अपने काम को ही अपनी छुट्टी बना ली, अपना हॉलीडे बना लिया।
हम्म राइट राइट मैं फ्लो स्टेट में एक हूँ। राइट
आपको ये जरूरत नहीं पड़ रही कि अब यार अब मैं इससे थक गया हूँ, नहीं नहीं, the more you are doing the better you are feeling, the more you are doing the better you are feeling, the more. जैसे आप अपने परिवार के साथ बैठते हैं, खेलते हैं, बातें करते हैं, हंसते हैं, खेलते हैं, बैठते हैं, कहाँ थकान होती है?
नहीं होती है, राइट राइट
तो why don't you make your vocation your vacation, make your vocation your comfort zone.
right right इसके ऊपर ना एक एक मैं सॉरी इंटरप्ट कर रहा हूँ, अगर आपको ये बातें काम की लगी होगी तो do check out the full podcast यार, जाके देखो, डिटेल में चीज़ों को समझो, तब ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा, ज़्यादा अच्छे से आप अपनी ज़िंदगी में चीज़ें अप्लाई कर पाओगे। Thanks so much and subscribe this channel.